और जब एरपोर्ट पर फ्लाइट पहुची देखिए उसका भी एक स्वागत किया गया किस तरह से यहां स्वागत किया गया उस फ्लाइट का जस फ्लाइट में भारती टीम मुंबई पहुची है ये तस्विरे भी अपने आप में अद्बुद हैं अलग स्थर पर जश्ण मन स्वागत किया गया है टीम जिस जहाज पर जिस फ्लाइट पर सवार होकर आई ये उस वक्त की तस्विरे हैं वाच उस सलूट दिया गया है भारतिये क्रिकेट टीम को आम तोर पर कोई जहाज जो बेड़े में शामिल होता है या इस तरह से कही नई शुरुआत होती है कोई पहली फ्लाइट लैंड हो रही है कोई एरपोर्ट शुरू हो रहा है आम तोर पर ये ट्रडिशन तब देखा जाता है या कोई बहुत सिंगर पालेट रिटायर हो रहा हो उस वक्त ये ट्रडिशन फॉलो किया जाता है लेकिन भारत में क्रिकेट एक अलग धर्म कहा जाता ह है एक अलग रिलीजन है जहां सभी लोग भारती टीम की जीत के कामना कर रहे थे और सभी की वो दौाएं सफल हुई भारती टीम ने जीत हासल की और अलग अलग परंपराएं अलग अलग तरीखे से अलग अलग अंदाज से भारती टीम का स्वागत किया रहा है एरपोर्ट होंगे बारती टीम के कोच के तौर पर उनका इस सफर इसे वर्ड कप के साथ इ-20 वर्ड कप के साथ फिलाल के लिए समाब्त हुआ सबसे सीनर खिलालियों में सेक रहे और उनकी कोचिंग में अगर बारती टीम इस खिताब जीत कर लाई है जाहिर तो पर उनके लिए भी बहुत बड़ा लमहा था ये कुछी वक्त में विक्ट्री परेड शुरू होगी प्रशंसक जो है फैंस जो है वो इंतजार कर रहे हैं कि देगे एक खुबसूरत तस्वीर एक जागरुकता की तस्वीर भी सामने आई है तनी जारा भीड़ है जैसे हम क्या भी रहते कि पाउं रखने की जगह नहीं है तिल रखने की जगह नहीं हो लेकिन उस भारी भीड़ में भी एक एंबुलेंस को रास्ता दिया जा रहा है अ और जागरुकता महराश के लोगों ने मुंबई के लोगों ने देश के क्रिकेट प्रेमियों ने इस जागरुकता की तस्वीर बता और नजीर पेश की है जो समझा जाए और ये देखिए एरपोर्ट के अंदर के तस्वीरे जहां पर फलाइट के लैंड होने के बाद के लोगों में देख रही है हर प्रोफिशन के लोगों में देख रही है और दोसरी वो तैयारी जहां सुरक्षा वळस्ता बेहद पुक्ता कर दी गए है इंत Incorporality के और टीम का इंतार किया जा रहा है ये देखिए वाटर कैनन सैलुट जो है वो उस फलाइट को दिया गया जिस फ्लाइट में टीम इंडिया के विनर्स जो हैं वो सवार होकर यहां पहुँचे हैं प्रधान मंत्री नरेंद मोदी से मुलाकाद पीम ने खुद इन खलालियों का इस्तक्बाल किया स्वागत किया तो कुछी वक्त में यह विक्ट्री परेड अब शुरू होने वाली है